नमस्कार दोस्तों, मैं राजिका अग्रवाल आपकी साइंस टीचर, और हम पढ़ रहे थे Digestive System के बारे में, यानी कि पाचन तंत्र के बारे में। इसमें हम लास्ट पार्ट के अंदर देख चुके हैं कि Digestive System में आपके कौन कौन से ऑर्गन पार्टिसिपेट करते हैं। डाइजेशन जो है आपका स्टार्ट होता है मुख गुहा बकल कैविटी से, और बकल कैविटी से होता हुआ भोजन आपका आता है ईसोफेगस के अंदर। ईसोफेगस इसको क्रमांकुंचन गति प्रदान करेगा और ये भोजन आपका आ जाता है स्टमक के अंदर, जहां पर आपका हाइड्रोक्लोरिक एसिड रिलीज होता है जिसकी पी एच होती है लगभग वन पॉइंट टू। आपके स्टमक के अंदर एक लेयर पाई जाती है जिसे अपन कहते हैं श्लेष्मा लेयर। ये म्यूकस की लेयर इस हाइड्रोक्लोरिक एसिड से स्टमक को प्रोटेक्ट करके रखती है। अगर एक बैक्टीरिया जिसका नाम है हेलिकोबैक्टर पाइलोरी वो स्टमक के अंदर एंटर कर जाता है तो ये म्यूकस लेयर को डैमेज करता है, जिसकी वजह से आपका हो जाता है क्या, पेट के अंदर अल्सर। अब आपका भोजन इस स्टमक से होता हुआ जाता है स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर, जहां पर आपका कंप्लीट डाइजेशन होता है फूड का। स्मॉल इंटेस्टाइन आपके छह से सात मीटर लंबी होती है और ये स्मॉल इंटेस्टाइन के आपके तीन पार्ट होते हैं। कौन कौन से? ड्यूडेनम, जेजुनम और इलियम। ड्यूडेनम जो है आपका स्टमक से कनेक्टेड रहता है और इलियम आपका कनेक्ट होता है लार्ज इंटेस्टाइन से। अब जब मैंने आपसे कहा कि स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर आपका कंप्लीट डाइजेशन होता है, तो इस डाइजेशन के लिए आपको बहुत सारे केमिकल्स की, जूसेस की और एंजाइम की ज़रूरत पड़ेगी जो कि आपकी ग्रंथियां रिलीज करती है। तो इस पार्ट के अंदर हम पढ़ने वाले हैं ग्रंथियों के बारे में। सबसे पहले अपन देखते हैं अपनी लीवर ग्लैंड यानी कि यकृत ग्रंथि। कौन सी? यकृत ग्रंथि। ये डायग्राम है आपके लीवर का। किसका? ये जो आपको दिख रहा है ये क्या है? आपका लीवर है, यकृत है। यकृत के बारे में आपको याद रखना है, ये जो यकृत है आपके बना होता है हेपेटिक सेल से। हेपेटिक सेल से ये जो लीवर है बना है, इसी वजह से लीवर की स्टडी को अपन क्या कहते हैं? हेपेटोलॉजी कहते हैं। अगर एग्जाम में क्वेश्चन बने लीवर की स्टडी को क्या कहा जाता है, तो हेपेटोलॉजी कहा जाता है आपके लीवर की स्टडी को। देखो दो चीजें हैं, एक है हेपेटोलॉजी और एक है हिमेटोलॉजी। आपके हेपेटोलॉजी कहा जाता है लीवर की स्टडी को और हिमेटोलॉजी कहा जाता है ब्लड की स्टडी को। दोनों में डिफरेंस है। अब इन हेपेटिक सेल्स की वजह से इसे कहा, इसकी स्टडी को कह दिया अपन ने हेपेटोलॉजी। इसके बाद आपका जो लीवर है ये आपके शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। अगर आपसे पूछे कि शरीर की सबसे बड़ी बहिःस्रावी ग्रंथि कौन सी है, तो लीवर है। शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है, तो कौन है? लीवर। अगर आपसे पूछा जाए कि शरीर का सबसे बड़ा इंटरनल ऑर्गन कौन है, तो आपका लीवर है। और शरीर का सबसे बड़ा एक्सटर्नल ऑर्गन जो है वो है आपकी स्किन।
तो देखिए, शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है आपकी लीवर ग्लैंड। अब ये जो आपकी लीवर ग्लैंड है ये क्या रिलीज करती है? देखो, एक्सोक्राइन ग्लैंड है तो यानी कि कोई ना कोई केमिकल जो है वो रिलीज करेगी, कोई ये जूस जो है वो रिलीज करेगी। तो ये जो आपकी लीवर ग्लैंड होती है ये एक रस का स्रावण करती है जिसे अपन कहते हैं बाइल जूस यानी कि पित्त रस। इस बाइल जूस का जो कलर होता है वो आपका होता है येलोइश ग्रीन। इस पित्त रस का जो कलर है वो आपका होता है येलोइश ग्रीन यानी कि पीले हरे रंग का होता है। अब ये येलो किसकी वजह से होता है? तो एक वर्णक पाया जाता है जिसे अपन कहते हैं बिलुरुबिन। बिलुरुबिन वर्णक की वजह से इस आपके पित्त रस का कलर होता है येलो और ग्रीन कलर होता है बिलीवर्डिन की वजह से। दोनों अलग अलग चीजें हैं। बिलुरुबिन की वजह से येलो कलर और बिलीवर्डिन की वजह से आपका ग्रीन कलर होता है। अगर बिलुरुबिन की मात्रा शरीर के अंदर ज्यादा हो जाती है तो आपने देखा है जॉन्डिस के अंदर, पीलिया के अंदर क्या होता है, आंखें, स्किन और आपके जो नाखून है वो येलो पड़ जाते हैं। तो पीलिया में क्या होता है कि बिलुरुबिन की मात्रा जो है वो क्या बढ़ जाती है, ज्यादा हो जाती है, जिसकी वजह से आपका क्या हो जाता है, जॉन्डिस यानी कि पीलिया हो जाता है। तो पीलिया का रीजन क्या हो गया अपना, बिलुरुबिन की बढ़ती मात्रा की वजह से। अब इस लीवर का इसके साथ साथ क्या काम होता है, तो ये जो आपका लीवर है वो करता है यूरिया का फॉर्मेशन। यूरिया का फॉर्मेशन करेगा आपका लीवर, यानी कि एक तरीके से ये आपका एक्सक्रीटरी ऑर्गन भी है, उत्सर्जी अंग भी है। आप लोग सोचते होंगे केवल अपनी किडनी जो है वही उत्सर्जी अंग है, नहीं, आपकी स्किन है, लीवर है, लंग्स है, ये भी आपके क्या है, एक्सक्रीटरी ऑर्गन है। अब इसने यूरिया का फॉर्मेशन किया तो यानी कि एक तरीके से आपकी बॉडी को क्या कर रहा है, ये डिटॉक्सिफाई कर रहा है। तो ये आपकी बॉडी को डिटॉक्सिफाई भी करता है लीवर। आ गई बात समझ में। अब इस पित्त रस का कार्य क्या होता है, जो बाइल जूस बना यहाँ पे लीवर ग्लैंड के अंदर, इस बाइल जूस का कार्य होता है जो भी आपका भोजन है उस अम्लीय भोजन को क्षारीय भोजन में परिवर्तित कर देता है पित्त रस। पित्त रस आपका बनेगा लीवर के अंदर, लेकिन ये जो पित्त रस है वो इकट्ठा कहाँ पर रहेगा, पित्ताशय के अंदर यानी कि गॉल ब्लेडर के अंदर। तो ये जो आपको नजर आ रहा है ग्रीन से कलर का, ये क्या है आपका गॉल ब्लेडर है यानी कि पित्ताशय है, जिसके अंदर आपका पित्त रस एकत्रित होता है।
बच्चे अक्सर एग्जाम में ये गलती करते हैं या फिर ये कंफ्यूज रहते हैं कि आपका जो पित्त रस है वो पित्ताशय बनाएगा, इसका नाम पित्ताशय तो यही पित्त रस बनाएगा, नहीं बनाएगा कौन? लीवर। इकट्ठा कहाँ पर रहेगा? गॉल ब्लेडर, पित्ताशय के अंदर। तो आई के नहीं आई बात समझ में? ये आपकी लीवर क्या हो गई? एक्सोक्राइन ग्लैंड्स हो गई। चलिए, ये जो लीवर है ये आपके किसी भी तरह का एंजाइम जो है वो रिलीज नहीं करती है, केवल जूस रिलीज करेगी। साथ के साथ आपकी जो लीवर है किसी भी प्रकार का जब एंजाइम रिलीज नहीं करेगी, ये कुछ प्रकार का सॉल्ट जो है रिलीज करती है, इससे कुछ सॉल्ट निकलते हैं जो कि क्या करते हैं, इमल्सिफिकेशन करेंगे। तो देखिए क्या क्या अपन ने इसके बारे में पढ़ा। लीवर के बारे में सबसे बड़ी बहिस्रावी ग्रंथि और शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि भी यही है। शरीर का सबसे बड़ा आंतरिक अंग भी यही है और शरीर का सबसे बड़ा बाह्य अंग आपका स्किन है। तो वन पॉइंट से वन पॉइंट सेवन किलोग्राम का जो है आपका इसका वजन होता है लीवर का। पित्त रस का बाइल जूस का स्रावण करेगी। इस पित्त कलर पित्त रस का कलर जो होता है वो है येलोइश ग्रीन। येलो किसकी वजह से होता है? बिलीरुबिन की वजह से। और ग्रीन किसकी वजह से होता है? बिलीवर्डिन की वजह से। आपका ये जो है कैसे कलर का होता है? हरे कलर का होता है। इस पित्त रस की जो पी एच है वो कितनी है? Seven point nine to eight point five होती है। तो ये क्या करेगा? ये आपके अम्लीय भोजन को क्षारीय भोजन में परिवर्तित कर देगा। आई के नहीं आई बात समझ में? आगे देखो, ये जो आपका पित्त रस है ये एकत्रित कहाँ पर रहेगा? गॉल ब्लेडर के अंदर, यानी कि पित्ताशय के अंदर। लीवर में कोई भी एंजाइम उपस्थित नहीं होता है और ये क्या करता है, कुछ सॉल्ट होते हैं जो कि वसा का पाचन करते हैं। वसा का क्या कर दिया? इमल्सिफिकेशन कर दिया और इसको फैटी एसिड्स में बदल दिया। फैट को फैटी एसिड में, वसीय अम्लों में कन्वर्ट कर दिया। और कार्बोहाइड्रेट अपना किस में कन्वर्ट हो गया? ग्लूकोज के अंदर कन्वर्ट हो गया। आई के नहीं आई बात समझ में लीवर के बारे में ये सब? तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जिनसे आपके लीवर के क्वेश्चन बनते हैं। साथ के साथ कुछ अलग से पॉइंट कि यकृत में आपका जो ग्लूकोज है वो ग्लाइकोजन के रूप में एकत्रित रहता है। आपके एग्जाम में बनने वाला सबसे ज्यादा क्वेश्चन कि जो आपका ग्लूकोज है वो किस फॉर्म में स्टोर्ड रहता है बॉडी में, तो किस फॉर्म में स्टोर्ड रहता है आपके? ग्लाइकोजन की फॉर्म में। किस फॉर्म में? ग्लाइकोजन की फॉर्म में। अब ये जो आपका ग्लाइकोजन है ये एकत्रित कहाँ पर रहता है, स्टोर्ड कहाँ पर रहता है? तो लीवर में और मसल्स में, यहाँ पर आपका ग्लाइकोजन स्टोर्ड रहता है।
आई के नहीं आई बात समझ में? अब आप कहेंगे कि इस ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में परिवर्तित करने का काम किसने किया? तो अभी हम जस्ट आगे पढ़ने वाले हैं अग्नाशय ग्रंथि, पेनक्रियाज ग्लैंड। इस पेनक्रियाज ग्लैंड के द्वारा एक हार्मोन रिलीज होता है, इंसुलिन हार्मोन, जो कि क्या करेगा, इस ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में परिवर्तित कर देगा। अब ये ग्लाइकोजन की फॉर्म में स्टोर्ड रहेगा। अब अपन की बॉडी को जब ग्लूकोज की रिक्वायरमेंट होगी तो एक और हार्मोन है जो कि आपके पेनक्रियाटिक ग्लैंड के द्वारा रिलीज होता है। वो कौन सा हार्मोन है? तो वो है आपका ग्लूकागॉन, जो कि क्या करेगा, ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में परिवर्तित कर देगा। ठीक है, देखिए तो यूरिया का निर्माण हो गया कहां पर, इस लीवर के अंदर। शरीर को डिटॉक्सिफाई कर दिया इसने। और लीवर में कुछ सेल्स और होती हैं, जैसे आपके हिपैटिक सेल से लीवर बना हुआ है, इसमें कुछ और कोशिकाएं भी पाई जाती हैं जिन्हें अपन कहते हैं कुफर सेल्स। क्या कहा जाता है? कुफर सेल्स कहा जाता है, कुफर कोशिकाएं कहा जाता है। ये कुफर कोशिकाएं आपकी क्या करती है, लीवर है ना, वो आपका एक तरीके से हीरो है। जैसे हीरो में कितने ही चाकू पड़ जाते हैं लेकिन वो फिर से उठ के खड़ा हो जाता है, विलन को मार देता है, होता है ऐसा। ऐसे ही आपका जो लीवर है उसमें एक चाकू मार दो, यानी कि उसकी सेल्स अगर टूट जाती है, लीवर आपका टूट जाता है, कट जाता है, तो उसमें एक पावर होती है खुद को रीजनरेट करने की। तो आपकी बॉडी का हीरो कौन हुआ? लीवर हुआ, खुद को रीजनरेट कर लेगी। अब कौन सी कोशिकाएं हैं जो खुद को रीजनरेट करती हैं? तो ये होती हैं आपकी कुफर कोशिकाएं। अब ये कुफर, आपने सुना होगा कि उसका तो लीवर डैमेज हो गया, फिर आप कह रहे हैं कि मैम जब ये रीजनरेट कर लेता है तो डैमेज कैसे हुआ लीवर, इसका भी तो कोई लॉजिक होगा। देखो, हर एक इंसान की एक लिमिट होती है, हर एक चीज़ की एक लिमिट होती है। अगर वो चीज़ आपके लिमिट से ऊपर जाए तो आपके बिल्कुल पानी सर से जाने लगता है। ऐसे ही अगर आपने बहुत ज़्यादा एक्सेसिव अमाउंट में क्या किया, अगर आपने एक्सेसिव अमाउंट में अल्कोहल लिया या फिर आपने ले लिया क्या, पॉइजन, जहर खा लिया मान लीजिए, तो आपके ये क्या करेगा, पॉइजन और अल्कोहल ये आपकी कुफर सेल्स को डैमेज कर देगा। अब कुफर सेल्स आपकी जब डैमेज होंगी, क्योंकि इनकी भी तो बेचारों की एक लिमिट है, अब ये जब डैमेज होंगी तो ये क्या कर देगी, लीवर सिरोसिस कर देगी। क्या कर देगी, लीवर सिरोसिस कर देगी। तो एग्जाम का क्वेश्चन अगर ये बने कि लीवर सिरोसिस किसकी वजह से होता है, तो कुफर कोशिकाओं के नष्ट होने की वजह से, डैमेज होने की वजह से। और इसके पीछे रीजन क्या है, या तो जहर या फिर एक्सेसिव अल्कोहल। जब हर बात पे ही कह रहे हो कि भाई साहब आज तो बोतल खुलनी चाहिए, तो बोतल तो खुल जाएगी लेकिन आपका लीवर जो है वो चमक जाएगा यहाँ से।
निकल लेगा, तो उसकी वजह से क्या हो जाएगा, आपका लीवर सिरोसिस हो जाएगा। आई के नहीं आई बात समझ में? चलिए अब चलते हैं अपन आगे। तो आपके लार्जेस्ट इंटरनल ऑर्गन कौन है? लीवर है। और आपके लार्जेस्ट एक्सटर्नल ऑर्गन है आपकी स्किन। आपको पता है आप अपनी स्किन को भी डोनेट कर सकते हो। स्टडी ऑफ लीवर आपकी क्या कहलाती है? हिपेटोलॉजी कहलाती है। ऐसे याद रखना, हेपेटिक सेल्स, हिपेटोलॉजी, इस तरीके से लीवर की स्टडी को अपन कहते हैं हिपेटोलॉजी। चलिए अब आगे चलते हैं। अब अपनी दूसरी ग्रंथि आती है अग्नाशय ग्रंथि। देखो ये जो आपकी ग्रंथि है ना, लीवर ग्लैंड हो गई, पैनक्रियाटिक ग्लैंड हो गई, ये आपके ऑर्गन भी है, ये आपके अंग भी है, लेकिन हार्मोन का, एंजाइम का, जूसेस का स्रावण की वजह से अपन इनको क्या कहते हैं, ग्रंथि भी कहते हैं। अब देखिए ये जो आपका है ये है पेनक्रियास। क्या है ये आपका? पेनक्रियास। इस पेनक्रियास के बारे में आपको क्या क्या पॉइंट्स देखने हैं, क्या क्या पॉइंट्स याद करने हैं। सबसे पहले आपके जो पेनक्रियास है वो एक क्या है, मिश्रित ग्रंथि है, मिक्स्ड ग्लैंड है। क्यों? क्योंकि ये एक्सोक्राइन भी है और एंडोक्राइन भी है, बहिस्रावी है। क्यों? क्योंकि ये रिलीज करती है अग्नाशयी रस, जिसके अंदर प्रेजेंट होते हैं एंजाइम्स। ये बहिस्रावी है क्योंकि ये करता है अग्नाशयी रस रिलीज, जिसमें आपके क्या है, एंजाइम प्रेजेंट है। ये आपकी अंतःस्रावी है क्योंकि ये करती है रिलीज हार्मोन। कौन कौन से हार्मोन है आपके? इंसुलिन हार्मोन और दूसरा है आपका ग्लूकागॉन हार्मोन। और बहुत ही मतलब इंटरेस्टिंग हार्मोन है दोनों। क्यों है इंटरेस्टिंग? तो देखो सबसे पहले आपके ये जो लीवर है इसकी संरचना होती है इस पत्ती की तरह, दिख रही है आपको ये येलो लीफ यहाँ पर नजर आ रही है, ये है आपकी पेनक्रियास यानी कि अग्नाशय। अब देखिए ये जो आपकी पेनक्रियास है इसकी खोज की थी लैंगरहैंस नामक एक आदमी ने, तो इसीलिए इसकी कोशिकाओं को कहा जाता है लैंगरहैंस द्वीप कोशिकाएं। क्या कहा जाता है? इसकी कोशिकाओं को कहा जाता है लैंगरहैंस द्वीप कोशिकाएं। इसमें चार तरीके की सेल्स होती हैं, कौन कौन सी? अल्फा, बीटा, गामा और एफ सेल। चार तरीके की आपकी सेल होती है, अल्फा, बीटा, गामा और एफ सेल। ये जो आपकी तीन है ये क्या करती है, हार्मोन का रिलीज करती है। मेजरली आपको क्या याद रखनी है इसमें, बीटा पेनक्रियाटिक सेल्स आपको याद रखनी है। कौन सी? बीटा पेनक्रियाटिक सेल्स आपको मेजरली याद रखनी है। क्यों? क्योंकि ये करती है आपके इंसुलिन हार्मोन का रिलीज। अब आपकी जो एफ सेल है वो क्या करेगी, अग्नाशयी रस का स्रावण करेगी, इसलिए वो एफ सेल्स आपके एक्सोक्राइन हो गई। ठीक है, ये आपकी चार तरीके की सेल। फर्स्ट आपको जो मेजरली याद रखनी है वो है बीटा पेनक्रियाटिक सेल। अब देखो ये आपके दो हार्मोन रिलीज कर रही है, एक है आपका इंसुलिन हार्मोन और दूसरा है ग्लूकागॉन हार्मोन। इन दोनों का रोल क्या होता है? जो आपका इंसुलिन हार्मोन है वो ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करता है, रक्त शर्करा के जो लेवल है उसको कंट्रोल करता है। दूसरा क्या करेगा ये ये जो है ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में परिवर्तित कर देगा। अब ये जो ग्लाइकोजन है ये आपका स्टोर्ड कहाँ पर रहेगा, अभी अभी बताया आपको, लीवर के अंदर और मसल्स के अंदर ये ग्लाइकोजन अपना स्टोर्ड रहेगा। तो ये किसने कन्वर्ट किया, इंसुलिन ने किया। अब देखो अगर आपके इंसुलिन की कमी हो जाती है तो ग्लूकोज का लेवल जो है वो बढ़ जाता है। इंसुलिन आपका कम हुआ और ग्लूकोज आपका बढ़ गया। अब भाई ब्लड के अंदर मीठा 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 हो रहा है तो यानी कि आपको क्या हो गई, मधुमेह रोग हो जाता है। इंसुलिन की कमी से होने वाला जो रोग है वो है आपका मधुमेह यानी कि डायबिटीज, क्योंकि ग्लूकोज का लेवल इसमें क्या हो गया, बढ़ गया। अब देखिए आपकी बॉडी को ग्लूकोज चाहिए भाई, एनर्जी चाहिए, तो ग्लाइकोजन से वापस ग्लूकोज में कन्वर्ट करने का काम कौन करेगा, तो आपका ग्लूकागॉन हार्मोन करेगा। ये ग्लूकागॉन हार्मोन का फंक्शन क्या होता है, तो ये जो आपका ग्लूकागॉन हार्मोन है ये रक्त शर्करा के लेवल को बहुत कम होने से बचाता है। रक्त शर्करा के लेवल को बहुत कम होने से बचाता है।
तो ये कौन से हार्मोन हो गए आपके पेनक्रियाज के द्वारा रिलीज होने वाले हार्मोन। अब देखिए ये जो पेनक्रियाज है वो आपकी एक्सोक्राइन भी है, यानी कि अग्नाशयी रस जो है वो भी रिलीज करेगी। अब इस अग्नाशयी रस के अंदर आपके जो है एंजाइम प्रेजेंट होते हैं। कौन कौन से एंजाइम प्रेजेंट होते हैं? तो आपके एमाइलेज, ट्रिप्सिन और लाइपेज एंजाइम इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं। देखिए आगे एक बार कि आपके एक्सोक्राइन क्यों है, क्योंकि आपके पेनक्रियाटिक जूस जो है रिलीज करती है जो कि डाइजेशन में हेल्प करते हैं। एंडोक्राइन क्यों है? क्योंकि ये आपके हार्मोन रिलीज करती है। कौन कौन से? Insulin hormone, glucagon hormone. Insulin का क्या कार्य हो गया? ब्लड शुगर को कंट्रोल करता है। ग्लूकोज से ग्लाइकोजन में परिवर्तित करने का काम इंसुलिन ने किया और आपके ग्लाइकोजन से वापस ग्लूकोज मिला किसके द्वारा? आपके ग्लूकागोन के द्वारा। आई चीज समझ में? चलिए आगे देखिए। अब ये जो आपका पेनक्रियाटिक जूस है उसके अंदर आपके तीन एंजाइम होते हैं। कौन कौन से? एमाइलेज, लाइपेज और आपका ट्रिप्सिन एंजाइम। एमाइलेज क्या करता है? स्टार्च को माल्टोज में परिवर्तित करता है। एमाइलेज अपन ने सलाइवरी ग्लैंड के अंदर भी पढ़ा था। लाइपेज एंजाइम क्या करेगा? ले से लाइपेज और ले से लिपिड, ऐसे याद रखिएगा। तो आपका लाइपेज एंजाइम क्या करेगा? लिपिड को वसीय अम्ल में कन्वर्ट करेगा और ट्रिप्सिन एंजाइम क्या करेगा? आपके पेप्टाइड को अमाइनो एसिड्स में कन्वर्ट कर देगा। तो ये तीन एंजाइम जो है इस जूस में आपके प्रेजेंट होते हैं इस अग्नाशयी रस के अंदर। चलिए आगे देखते हैं पेनक्रियाटिक सेल्स। तो मैंने आपको बताई चार तरीके की सेल्स है, अल्फा, बीटा, गामा और एफ सेल। मेजरली कौन सी याद रखनी है? बीटा सेल, क्योंकि आपका इंसुलिन हार्मोन रिलीज करती है। ये तीनों मिलके आपकी क्या है? एंडोक्राइन हार्मोन रिलीज करेगी और जो आपकी एफ सेल है वो एक्सोक्राइन जूस जो है वो रिलीज करेगी। ये सब बता चुकी हूं मैं। चलिए अब चलते हैं अपन आगे। अब इंटेस्टिनल जूस यानी कि आंत्र रस, उसके अंदर कौन कौन से एंजाइम होते हैं? तो देखो जो आपका सब्सटेंस है उसी से आपको एंजाइम बनाना है। जैसे कि माल्टोज को कन्वर्ट कौन करेगा? माल्टेज। सुक्रोज को कन्वर्ट कौन करेगा? सुक्रेज। और आपके लैक्टोज को कन्वर्ट कौन करेगा? लैक्टेज। जो आपके सब्सटेंसेस हैं वह उसी से आपको क्या बना लेने हैं? अपने यहाँ पर एंजाइम्स बना लेने हैं।
क्या क्या? माल्टोज को कन्वर्ट कौन करेगा? माल्टेज। लैक्टोज को कन्वर्ट कौन करेगा? लैक्टेज। और आपके जो है किसको? सुक्रोज को कन्वर्ट करेगा सुक्रेज। तो ग्लूकोज प्लस ग्लूकोज जिससे मिलके आपका माल्टोज बनता है, ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज से मिलके आपका बनता है लैक्टोज, और ग्लूकोज प्लस फ्रक्टोज से मिलके बनता है आपका सुक्रोज। तो इनको इन जो है यूनिट्स में ये डिवाइड कर देता है, तोड़ देता है कौन? ये तीनों एंजाइम्स। ठीक है, आगे बात समझ में? चलिए आगे चलते हैं। ये मैं आपको बता चुकी हूँ जब स्मॉल इंटेस्टाइन मैंने पढ़ाया कि उसके अंदर आपका कंप्लीट डाइजेशन होता है, यानी कि आपके फूड का पूर्णतः पाचन होगा कहाँ पर? इस स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर। अब पाचन हो गया, उसका अवशोषण जरूरी है, तो कुछ इस तरीके से फिंगर लाइक स्ट्रक्चर पाई जाती है किसके अंदर? छोटी आंत के अंदर और बड़ी आंत के अंदर। एग्जाम में क्वेश्चन क्या बना था एक बार एस एस सी के में कि आपके विलाई जो है प्रेजेंट होती हैं, चार ऑर्गन के नाम दिए थे जिसमें आपका छोटी आंत था, बड़ी आंत उसमें ऑप्शन नहीं दिया हुआ था। अगर आपके जो है क्वेश्चन पूछेगा तो उसमें या तो छोटी आंत लिखा हुआ होगा या बड़ी आंत लिखा हुआ होगा, क्योंकि इन दोनों में ही आपके फिंगर लाइक स्ट्रक्चर पाई जाती है जिन्हें अपन क्या कहते हैं? विलाय कहते हैं। तो ये क्या करेगा, आपका जो फूड डाइजेस्ट होगा उसको अवशोषित करने का काम कर लेती है ये विलाय। अब आपका भोजन पच गया और गया आगे कहाँ पर? लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर। कहाँ? लार्ज इंटेस्टाइन में, यानी कि बड़ी आंत में। इस बड़ी आंत के आपके तीन भाग होते हैं, कौन कौन से? सीकम, कोलोन और रेक्टम। ये जो आपका सीकम वाला पार्ट होता है वो कनेक्टेड होता है आपका छोटी आंत से, स्मॉल इंटेस्टाइन से, और ये जो रेक्टम है आगे जाके खुल जाता है एनएस में। तो ये जो आपको नजर आ रहा है ये है आपका रेक्टम, आगे जाके खुलेगा एनएस में। इस लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर, ये आपकी जो लार्ज इंटेस्टाइन है इसके अंदर भी आपके फिंगर लाइक स्ट्रक्चर पाई जाती है जिन्हें अपन कहते हैं विलाय। ये विलाय क्या करेगी, इस लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर जल का अवशोषण करेगी। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछे और इसमें से यही क्वेश्चन बनेगा लार्ज इंटेस्टाइन में कि आपके जल का अवशोषण कहाँ पर होता है, या फिर आपसे क्वेश्चन पूछेगा कि लार्ज इंटेस्टाइन का क्या फंक्शन है, तो क्या फंक्शन है, जल के अवशोषण का कार्य करेगी आपकी लार्ज इंटेस्टाइन। आई कि नहीं आई बात समझ में? अब जल का अवशोषण भी हो गया, अब जो है वेस्ट मटेरियल आपका आगे की साइड जो है सरका दिया जाएगा। तो आपकी जो लार्ज इंटेस्टाइन है one to one point five metre लंबी होती है, डायमीटर होता है तीन इंच। इसके तीन भाग होते हैं, सीकम, कोलोन, रेक्टम। एग्जाम में पूछा गया है एक बार कि सीकम कोलोन किसके भाग है, तो किसके भाग है ये आपके लार्ज इंटेस्टाइन के। चलिए आगे देखिए, अब कुछ है आपके last disease of digestive system की आपके डाइजेस्टिव सिस्टम से रिलेटेड कौन कौन सी डिजीज है। आपके डिजीज में एक क्वेश्चन आया हुआ है कि जो निम्न में से कौन सी डिजीज आपके विटामिन से रिलेटेड नहीं है। ये क्वेश्चन एग्जाम के अंदर पूछा गया है और उसमें एक ऑप्शन दिया हुआ था आई बी एस। ये जो आपका आई बी एस है ये आपकी लार्ज इंटेस्टाइन से रिलेटेड डिजीज है। किससे? लार्ज इंटेस्टाइन से रिलेटेड, बड़ी आंत से रिलेटेड आपकी एक डिजीज है आई बी एस, जिसकी फुल फॉर्म है इरिटेबल बाउल सिंड्रोम। ठीक है, तो देखिए पहली आपकी जॉइंडिस किसकी वजह से होगा? बिलिरुबिन की मात्रा अधिक होने की वजह से हो जाता है जॉइंडिस, जिसमें आपके जो है आंखें, नाखून, स्किन येलो पड़ने लग जाती है। दूसरी डिजीज है आपकी I B S, irritable bowel syndrome, किससे रिलेटेड है? लार्ज इंटेस्टाइन से। एब्डोमिनल पेन, ये इसके क्या है, कुछ सिम्टम्स है, लक्षण है। डायरिया और कब्ज, ये सारी जो है दिक्कतें इसके अंदर होने लगती है आई बी एस के अंदर। हुई कि नहीं हुई भाई साहब याद? और यहाँ पे अपना कंप्लीट हुआ डाइजेस्टिव सिस्टम। देखो कहाँ से स्टार्ट हुआ, अपन ने क्या क्या पढ़ा कल, यानी कि लास्ट क्लास के अंदर हम पढ़ चुके थे किसके बारे में, लास्ट क्लास में अपन ने पढ़ लिया जो है सारे ऑर्गन के बारे में। आज की क्लास में अपन ने देखा अग्नाशय ग्रंथि, यकृत ग्रंथि और इनके एंजाइम्स। तो सबसे पहली चीज आपकी लीवर ग्लैंड, यकृत ग्रंथि बाइल जूस का स्रावण करेगी। शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है, शरीर की सबसे बड़ी बहिस्रावी ग्रंथि भी है। शरीर का सबसे बड़ा इंटरनल ऑर्गन है आपका यकृत। इस यकृत जो है किससे बना है? हेपेटिक सेल से। इसकी स्टडी को क्या क्या कहा जाता है? हेपेटोलॉजी। दूसरी इसमें कौन सी कोशिकाएं होती है? कुफर सेल्स। अगर एक्सेसिव अमाउंट में अल्कोहल लिया या फिर पॉइजन ले लिया तो कुफर कोशिकाएं नष्ट होने लगती है, जिसकी वजह से हुआ लीवर सिरोसिस। बाइल जूस का इसने स्रावण किया। ये जो बाइल जूस है इसका कलर होता है येलोइश ग्रीन, येलो होता है बिलीरुबिन की वजह से और आपका हरा होता है बिलीवर्डिन की वजह से। पित्त रस का कार्य क्या होता है? अम्लीय भोजन को क्षारीय बनाता है। ये हुआ आपके लीवर के बारे में। फिर है आपके पेनक्रियाज यानी कि पेनक्रियाटिक ग्लैंड, अग्नाशयी ग्रंथि, मिश्रित ग्रंथि है। एक्सोक्राइन क्योंकि आपके रिलीज करती है अग्नाशयी रस। एंडोक्राइन क्योंकि दो हार्मोन रिलीज, इंसुलिन और glucagon. Insulin hormone blood sugar level को कंट्रोल करता है, ग्लूकागॉन हार्मोन शुगर लेवल को बहुत कम होने से रोकता है।
बीटा पेनक्रियाटिक सेल्स मेजरली याद रखनी है क्योंकि इंसुलिन हार्मोन रिलीज करती है। रेलवे में हजारों बार पूछा गया क्वेश्चन है ये आपका कि पेनक्रियाटिक ग्लैंड के द्वारा कौन सा हार्मोन रिलीज होता है, या फिर ये पूछा गया है इंसुलिन हार्मोन रिलीज किसके द्वारा होता है। रेलवे में बहुत ही बार पूछा गया है क्वेश्चन, तो याद रखना है ये, ठीक है। अब इस अग्नाशयी रस में आपके तीन एंजाइम एमाइलेज, लाइपेज और ट्रिप्सिन, ठीक है। इसके बाद अपन आते हैं तो अपना जो भोजन है वो आ जाता है कहाँ पर, आपके लार्ज इंटेस्टाइन में, क्योंकि कंप्लीट डाइजेशन हो गया स्मॉल इंटेस्टाइन में, और आपके जो है अवशोषण किसने कर लिया, विलाय ने। जो है आपका भोजन आया, यानी कि जो वेस्ट मटेरियल है अब आ गया लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर, जहां पे क्या होगा, जल का अवशोषण। अब ये लार्ज इंटेस्टाइन में जल का अवशोषण होके ये रेक्टम के द्वारा आगे एनएस में खुल जाता है, ठीक है। आई बी एस क्या है, आपके लार्ज इंटेस्टाइन से रिलेटेड एक डिजीज है। दूसरा आपका जॉन्डिस पीलिया, जिसमें बिलीरुबिन की मात्रा क्या हो जाती है, ज्यादा हो जाती है। और इसी के साथ आपका ये जो टॉपिक है वो यहाँ पर कंप्लीट होता है। मिलेंगे अपन अगली क्लास में एक नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।